कि सदी और एशिया में एडीबी ने महत्पूर्ण भूमिकाने भाई और कैसे इसको और सशक्त किया जाए कैसे इसका बहतर कैपिटलाइजेशन किया जाए उस पर भी फोकस एडीबी का इस वक्त आप देख रहे हैं भारत बंडपम के अंदर की तस्वीरें जहां पर योग का स्वागत करेंगे और भारत मंडपम की खुबसूर्टी से दोचार होते हुए ये सभी हमारे महमान मुखिस्थल तक पहुचेंगे एशिया एक शेत्र में इंफ्रस्ट्रक्चर डवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए एडीबी की बहुत ही महतपूर भूमिका है और भारत एक बहुत ही एहम हिस्सा तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त एशियन डिवलिपमेंट बैंक के प्रेजिडेंट मसाथ सुगू असाकावा का स्वागत करते हुए और यहां से जो सिलसिला शुरू हुआ है ये लगातार आगे बढ़ेगा फानेशल स्टेबिलिटी बोर्ट वित्यस्थिर्टा बोर्ट के अध्यक्ष क्लास नॉट भारत मंडपा में प्रवेश कर चुके हैं 2021 से ही वे एफस्बी के अध्यक्ष रहे हैं उन्हें एक लंबा अनुभव रहा है ये उरोपियन सेंट्रल बैंक के गवर्निंग काउंसिल के भी सदसे हैं जनरल काउंसिल के भी सदसे हैं और वे आई-एम-फ के बोर्ट आफ गवर्नर्स के भी सदसे हैं धार्मंती नरेंद्र मोदी, Financial Stability Board, FSP के अधियक्ष Class Not का स्वागत करते हुए. और FSP बहुत important इसलिए क्योंकि IMF के साथ मिल करके इन्होंने synthesis paper तयार किया है, भारत ने जो अपनी presidency में क्रिप्टो को regulation को ले करके प्रात्मिक्ता दिखाई, उस पर काफी important paper. और इस वक्त अंतर राष्टिश श्रम संगतन, ILO के डिरेक्टर जनरल, Gilbert F. Hounbo, जिनका प्रवेश हो चुका है, वे ILO के 11 डिरेक्टर जनरल हैं, और वे पहले अफ्रीका महाद्वीब के नाकरिक हैं, जिन्हें ये पद मिला है. दोजार बाइस से ही वे इस पत पर आसीन हैं, अंतर राष्टिश श्रम संगतन के डिरेक्टर जनरल, Gilbert F. Hounbo का स्वागत करते हुए प्रदान मंत्री नरेंद्र मोती, और ये हैंडशेक बहुत कुछ वया करता है. और G20 के धक्षता में, मिनिस्टेरियल कम्यूनिकेर और आउटकम डॉकुमेंट जो की लेबर पर है, उसको भी स्विकार किया गया है. अंतराष्टे मुद्राकोष, IMF की मैनेजिंग डिरेक्टर, क्रिस्टालीना जॉर्जीवा, जो वर्ल्ल बैंक की CEO भी रह चुकी है, और तीन महीने के लिए इंटरिम प्रेजिएंट भी वर्ल्ल बैंक ग्रूप की रह चुकी है, और कल हमने देखा कि जब इनका आगवन पर तो भारत की संस्कृति को देख बेहत आनन दित हो रही थी, स्वाइं भेन रित्य में जूड रही थी, और इसी जोश अरुक्सा की साथ, अंतराष्टे मुद्राकोष की मैनजिंग डिरेक्टर, की अशियन लीना जॉर्जीवा का प्रवेश भारत मार्पमें, अजु ब नरेंदर मोदी, IMF के चीफ का स्वागत करते हुए, और IMF के ध्यक्षता में बहुत सारे मुद्दों पर मन्थन हुआ, और भारत की प्रेसिदेंसी के जो प्रात्मिकताएं हैं, IMF ने खुल करकिन का स्वागत किया, और प्रेसिदेंसी को पूरा समर्थन, IMF ने जताया है, IMF के बई कई सारे सिंथिस पेपर भी G20 लीडर्स के समिक्षा के लिए पहुँच चुक है, तो विभिन राष्टर धिक्षु का पहुचना जारी, संयुक्त राष्टर के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरेज, जो इससे पहले United Nations High Commissioner for Refugees के Commissioner भी रह चुके हैं, दस साल तक वे वंचित और समवेदन शील समुहों, उनके मुश्कलों को बहुत करीब से महसूस करते रहे हैं, यह ग्यात रहे कि जब वो Commissioner for Refugees थे, उस वक्त सीरिया, इराक, सुडान, यमन, इनके विस्थापितों का दर्द भी उन्होंने करीब से देखा है, वे पुर्तगाल के प्रदान मंत्री भी रह चुके हैं, और सेक्रेटरी जनरल के तौर पर उन्होंने कई महत्वपुन्ट कारे की हैं, कई महत्वपुन्ट शुरुवात की हैं, और G20 के धक्षता के लिहाद से यह समझना जरूरी है कि कले उन्होंने बड़ा बयान दिया कि United Nations में भी Reform के लिए वो तयार है, United Nations के चीफ के तौर पर ये बड़ा बयान भारत की प्रेसिदेंसी में आना और भारत की प्रेसिदेंसी को समर्थन देना, United Nations की तरफ से एक बड़ा बयान और ये तसमिर है तहासे इस वक्त सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का स्वागत करते हुए झाल में अजय बड़ा है झाल में निएक स्वापनी झाल दो खाना सब्सक्राइब झाल कर दोड़ा है झाल कर दोड़ा है झाल प्रेजिडेंट अजय बंगा जिनका स्वागत किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने वे पहले श्वेत वेक्ति हैं जिने आई-म-फ वर्ल्ल बैंक दोनों के अध्यक्षता उन्होंने संभाली है और महत्वपुन बात कि उनका बिजनेस वर्ल्ल में भी काफी महत्वपुन अनुभव रहा है जिसके बाद वे फिलहाल वर्ल्ल बैंक के प्रेजिडेंट और इस वक्त विश्व स्वास्ते संगटन डब्लु एचो के डिरेक्टर जेनरल डॉक्टर टेज्रॉस अद्नॉम गे रहे हैं Global Fund to fight AIDS malaria tuberculosis के भीवे अध्यक्ष रहे हैं और जिस वक्त कोविड महामारी ने पूरे विश्व को जकर लिया था उस वक्त उनके अध्यक्ष्टा में डब्लु एचो ने महत्वपुन कार्य किये और इस स्थिती में विश्व के समक्ष एक महत्वपुन उदाहरन भी प्रस्तुत किया विश्व स्वासे संगठन के डिरेक्टर जनरल डॉक्टर टेद्रॉस अद्नौम गैब्रियेस जी ट्वेंटी के धक्षता में वन हेल्थ एप्रोच पर एक बड़ा फोकस और डबलु एचो की इसमें बहुत ही महत्वपुन भूमी का वाकिन ग्रूप की ह इनिश्येटिव अन डिजिटल हेल्थ इसको एडॉप किया गया है वो लीडर्स के समिट के दौरान उसे रखा जाएगा और अगर उसको समर्थन मिलता है तो यह विश्र के स्वास्त को और ज्यादा समाविश्य बनाने के लिए और ज्यादा एक्सेसिबल बनाने के लिए और ज्यादा एफॉर्डबल बनाने के लिए बहुत बड़े मील का पत्थर साबित होगा। जो ऑस्ट्रेलिया के वित्तमंत्री भी रह चुके हैं प्रधारमंती नरेंद्र मोदी उनका स्वागत करते हुए। स्तर पर मुद्दों पर समावेशी विकास को समाहित करने में बहुत ही महतुपूर्ण भूमी का निभात है। और वर्ल्ल ट्रेड और्गनाइजेशन की डिरेक्टर जनरल गोजी ओओ कॉन्जो इवियाला जो पहली महिला डिरेक्टर जनरल रही है ड्व्यू टियो की और पहली अफ्रीके नागरिक जिनहें ड्व्यू टियो की अध्यक्षता मिली है। गोजी ओकॉंजो इवियाला जो ग्लोबल फाइनस एक्सपर्ट हैं एकोनॉमिस्ट हैं एशिया, एफ्रीका, यॉरप, लेटिन अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में काम करने का इन्हें 40 वर्षों का अनुभव रहा है और अंतराष्ट्य विकास के विशेशग्य इन्हें माना जाता है और फिल्हाल WTO की अध्यक्ष्टा सभाल रही है 21 सदी के लिए WTO को तयार करना, WTO में रिफॉर्म इसकी लगातार बात करते ही करता रहा है भारत और प्रदानमंत्री मोदी ने भी इस पश्क तौर पर WTO में रिफॉर्म की वकालत की और ट्रेड एन इन्वेस्टमेंट की वरकिंग ग्रूप में WTO मिनिस्ट्रियल मीटिंग में भारत इस मुद्धे पर लगातार बात करता रहा है कि विकासील देशों को ग्लूबल साउथ की आवाज को WTO में और ज्यादा तरजी दी जानी चाहिए मार्केट एकसेस में जो विकासील देशों की मदद करें इस शिकर सम्मेलन में सदस्ता मिल सकती है प्रधामिंती नरेंद्र मोदी अफ्रीकरी संग के अध्यक्ष अजाली असुमानी का स्वागत करते हुए और जिस तरीके से गले लगकर गर्म जोशी के साथ हैंडशेक किया जा रहा है ये बताती है कि अफ्रीकी संग को G20 शिकर सम्मेलन में सदस्ता मिलने के आसार पूरे है विलकुल ये बड़ी खबर आ सकती है डेली डेकलरेशन के बाद कि अफ्रीकन इनोन को शामिल किया गया है बहुत ही इंपॉर्टन स्टेटमेंट शायद दिल्ली से निकल सकता है अफ्रतान के बाद दूसरे सबसे वरिष्ट अधिकारी उप्रधान मंत्री ही होते हैं और ऐसे में अपने देश ओमान का G20 में आमंत्री देश के तौर पर प्रतिनिधित्व कर रहे हैं ओमान के उप्रधान मंत्री अतिथी देवो भव की अवधारणा को जमीन पर उतारते हुए भारत मंडपम में G20 के अध्यक्षता और शिकर सम्मिलन से ठीक पहले सबसे पहले अंतरास्ट्री है संस्थान और उसके बाद अतिथी रास्ट्र उनका स्वागत यह हमारी परंपरा और बहुत ही इंपोर्टेंट इन अतिथी देशों का G20 की बैठकों में शामिल होना एक ग्लोबल इंपोर्टेंस उनके लिए तो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ओमान के उप्रधान मंतरी साइथ असार बिंतारिक अलसाइथ का स्वागत करते हुए फॉर्मल फोटो आप और आमंतरी देशों की फिहरिस्थ में बांगलादेश की प्रधान मंतरी शेक हसीना जिनका आगमन हो गया है बांगलादेश हमारा बेहत करीबी परोसी देश कल ही प्रधान मंतरी की बांगलादेश की साथ द्वीपक्षेवार्ता भी हुई और शेक हसीना, प्रधानमंत्री शेक हसीना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के बीच इस त्वी पक्षेवारता में people-to-people contact को बढ़ाना, commercial linkages को बढ़ाना, karaktiviti को बढ़ाने पर बात चीथ हुई प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेक हसीना का अपचारिक स्वागत करते हुए परोसी देशों के साथ भारत सदा ही अपने रिष्टों को प्रगार करने में जुटा रहता है और ऐसे में बांगला देश जिन से हम सीमाय साजा करते हैं हमारा एक महत्वपुन पर उसी देश और अब मौरिश्यस के प्रधान मंत्री प्रविंद जुगनात स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एजिप्ट के राश्टपति अब्दलफटह अलसीची एजिप्ट जहां पर भारत अपने बहुत और राश्टपति आबदलफटह अलसीची भारत के साथ अपने रिष्टों को प्रगार करने के लिए कई महत्वपुन कदम उठा चुके है बहुत इंपॉर्डन्ट और आपको ध्यान होगा की प्रधान मंत्री ने हाल ही में एज़िप्ट की यातरा भी किई और दोनों देशों गया कई सालों के बाद कोई भारत का प्रधान मंधुक्पी एजुप्ट की आतरा पर गया और बहुत ही गर्मदोश्री के साथ हम का स्वागत किया गया और मुझे लगता है कि वहीं पर इन्मिटेशन प्धान मंत्री ने दिया और इस लक्त प्रस्वीर आपकी स्क्रेंस पर प्धामंती नरेंद्र मोदी एजिप्ट के राष्टपती अब्दल्फते अलसी सी का स्वागत करते हुए हैंड्शेक करते हुए कुणार के सूर्य मंदिर से प्रभावित ये द्रिश्य और इस बात का विशेश ख्याल रखा गया है कि जब ये आपचारिक फोटो आप हो रहा हो तो भारत के संस्क्रिति के इस अमुले धरोहर का भी एक उदाहरन विश्व के साथ रहे और इस वक्त मौरिश्यस के प्रभावित जुगनात मंदपम में प्रवेश कर चुके हैं मौरिश्यस के साथ भी भारत की कल द्वी पक्षेवार्ता हुई प्रभावित नरेंद्र मोदी ने मौरिश्यस के प्रभान मंत्री के साथ द्वी पक्षेवार्ता की और इस वक्त द प्रादान प्रदान पर भी जोर रहा क्योंकि मौरिश्यस पहला ऐसा देश है फ्रीकी महादवीप का जिसके साथ सेपा भी अग्रीमेंट पर भी आगे हम बढ़ चुके हैं इसको भी हम साचा करते हैं तो दोनों देशों के बीच के रिष्टे बेहत महत्तुपूर्ड भारती नरेंद मोदी मौरिश्यस के प्रधान मंत्री प्रविन जगनात का स्वागत करते हुए विभिन देशों के राश्ट्रा धियक्ष जिनका आगमन इस वक्त भारत मंदपम में जारी है और निदलान्स के प्रधान मंत्री मार्क रुप निदलान्स जो आमंत्रिक देशों की में शामिल है और निदलान्स के साथ भारत का आदान प्रधान महत्रपुंट सतर पर होता रहता है निदलेंड्स की जो वाटर मैनेजमेंट की प्रैक्टिसेज हैं अग्रिकल्चर के प्रैक्टिसेज हैं वो पूरी पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल और रास्टपती जब यहां की आतरा पर थे तो बहुत सारे वाइलेटर्स के जरिये दोनों देशों के कारोबारी संबंधों को और मजबूत बनाने की कोशिश की गई थी और रास्पिल से एक्षाइज जिस मुस्कुराहट के साथ आगे बढ़े और गले लगकर प्रधान मंत्री के साथ उन्हों साम जानते ही हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के देशों के राश्ट्राध्यक्षों के साथ एक अलग ही केमिस्ट्री होती है और जिनके साथ उनकी मुलाकात होती भी रहती है ऐसे में ये राश्ट्राध्यक्ष जप्रधान मंत्री से मिलते हैं तो ये गर्म जोशी हम हांडशेक में जो स्ट्रेंट है वो आपसे विष्टों को भी बेहतर बनाती है और इस वक्त नाइजीरिया के राष्टपती बोला एहमत तिनुपू नाइजीरिया को उम्मीद है कि भारत से रक्षाक शित्र में बहुत बड़ा इंवेस्मेंट शायर नाइजीरिया में आ सकता है और साथी साथ स्कष्ट तोर पर अपचारिक तोर पर इनोंने कहा है कि बहुत ही सौभाग्य की बात है कि भारत को G20 की प्रेसिदेंसी दी गई है इस साल और बहुत सारे मुद्दे जो ग्लोबल साथ के उठाए गये हैं वो नाइजीरिया ने उनका समर्थन किया है और भारत के प्रति अपनी प्रतक गयदा जता है और अफ्रीका का एक बेहत महत्पुन्ट सबसे बड़ी अथ्वस्था माना जाता है नाइजीरिया को इन भारत आना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त नाइजीरिया की राष्टपती बोला एहमद तिन्भू का स्वागत करते हुए और प्रष्टपर पर नाइजीरिया बहुत से उत्साहित होगा क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स के इंट्रेस्ट्स लगातार आने शुरू हो गए हैं और आटो सेक्टर में कुछ बड़ी उम्मीदें कुछ बड़े आयलान भी हुए हैं बीते दिनों सिंगापूर के प्रधानमंत्री लीशियन लूग और हम जानते हैं कि सिंगापूर के प्रधानमंत्री के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत बेहतर केमिस्ट्री रखते हैं और ऐसे में सिंगापूर के प्रधानमंत्री का भी एकामंत्री देश के तौर पर G20 श से जो भारत सीखना चाहता है उस Smart Cities का जो प्रोजक्त है Financing Cities of Tomorrow को ले करके जो कॉन्फरेंस हुई गांधीनगर में उसमें सिंगापूर की बहुत ही ऐहम भूमी का रही Gift City जो बनाया गया है गांधीनगर में उसमें भी Singapore एक अहम भागिदार के रूप में सामने आया है तो Singapore के प्रधानमंत्री लीशेन लूंग का स्वागत किया प्रधानमंत्री ने और विभिन देशों के राष्ट्राध्यक्षों का आगमन जारी है और उनका उप्चारिक स्वागत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अठारवे G20 शिखर समेलन के दौरान किया जा रहा है और ये योग वॉल जिसके आगे से सभी राष्टाध्यक्ष गुजर रहे हैं महत्रपुन हम जानते हैं कि स्पेन ये रोपी संक का हिस्सा है और स्पेन के साथ भारत की संबन्थ विहतर है और ऐसे में स्पेन की उप्राष्ट्पती और उनके चेहरे पर खेली मुस्कुराहत ये बया करती है कि इस शिकर समेलन में आमंत्रिदेश के तौर पर शामिल होना स्पेन इसे महत्रपुन मानता है दुनों देशों के बीच स्किल्ड वर्कफोर्स के आदान प्रदान को ले करके काफी जादा उत्सुकता दिखाई दे रही है और स्पष्ट तौर पर जो जी ट्वेंटी में बातचीत चल रही है लेबर फोर्स के किसी भी तरह के मुव्मेंट को बढ़ावा देने के लिए जो एक आम सहमत एक वैश्विक सहमत ही बनाई जाए उसमें भारत और स्पेन दोनों ही देशों को फाइदा होने की उम्मी दौर स्पेन की उप्राष्ट पती नाटिया केल्वीनो सेंटा मारिया का स्वागत करते हुए हैंडशेक करते हुए नौ आमंत्र देश इस पार अठारवेंची ट्वेंटी शिखरसन मेलन में भारत की ओर से विशेश रूप से आमंत्र देश जिनमें आखरी देश है यूए यूए संयुक्त अरब अमिराद असे थोड़ी दियर पहले यूए यूए के तरफ से अभी तक जो इन्वाइटेट कंट्रीज हैं उनमें उमान तो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यूए यानि संयुक्त अरब अमिराद के राष्टपती शेक मुहामद बिन जायद अलनाहयान मंडपा में प्रवेश करते हुए संयुक्त अरब अमिराद एक बेहत महत् उनसे यूगी देश संयुक्त अरब अमिराद फ्री ट्रेट एग्रिमेंट को लेकर के दोनों देश काफी ज्यादा उत्साहित और हाले में जो एकिया गया है भारत की तरफ से उसका फायदा आप जमीन पर दिखने लगा है रोजगार के लिहाद से जीडीपी के लिहाद से और दोनों देशों के बीच जो ट्रेड रिलेशन से इसको बढ़ाने में इस FTA की बहुत अहम भूमिका रही है और बहुत सारे भारती है साथी अरब में जो कारे करते हैं उनको लेकर के लेवल प्लेंग फील्ड दी जाया और उनको एसिस्टेंस दिया जाया और आप केमिस सायत अलनहयान का स्वागत करते हुए ना केबल हैंडशेक बलकि दोनों हाथों से उनके हाथों को थामते हुए उन्हें गले लगाते हुए तब तक नौ आमंत्रित देश ओमान, बांगलादेश, इजिप्ट, मौरिशिस, नीदरलैंस, नाइजीरिया, सिंगापोर, स्पेन और युए इन नौ आमंत्रित देशों के राष्ट्राध्यक्ष अब भारत मंडपम में प्रवेश कर चुके हैं और अब बारी है जी ट्व स्वागत करेंगे, हालांकि अभी फ्रांस की राष्ट्रपती, मैन्वल मैक्रों का भारत आगमन का इंतजार है, लेकिन बाकी सभी राष्ट्राध्यक्ष भारत पहुँच चुके हैं, तो इन सभी का स्वागत करेंगे, प्रवेश्ट्री नरेंद्रमोदी और भारत मंडप अपनी पूरी खुपसूर्ती के साथ, इस वक्त मौसम की भी खुपसूर्ती को समेटे हुए, यहां अपने विदेशी महमानों का स्वागत कर रहा है और G20 सदस्य देशों में सबसे पहले, मेक्सिको के आर्थिक मामलों की मंत्री, राकेल गुएन्रोस्त्रो सैंशेज मेक्सिको को विकासिल देशों की एक सश्रक्त आवाज के रूप में देखा जाता है और agriculture को लेकर के जो आपर best practices हैं, उनसे सीखने की कुशिश पूरी दुनिया करती रही है agriculture working group में भी मेक्सिको की एहम भूमिका वही है किस तरह से खाद सुरक्षा को लेकर के जो खाद की कीमतों में हमने उचाल देखा कोविट के दौरान, रशिया उक्राइसिस के दौरान, उसमें कैसे सभी लोग मिल करके food security की जो समस्या है उस पर आम राय, आम सहमत ही बना पाएं उसमें मेक्सिको ने एक एहम योगदान दिया और स्पश्ट तोर पर अपने विचारों को रखना काफी एहम तो मेक्सिको की आर्थिक मामलों की मंत्री राकेल बुएं रोस्त्रो संचेज का स्वागत करते हुए प्रदान मंध्री नरेंद्र मोधिर तो मैक्सिको के राश्टर अध्यक्ष का ही जी ट्वेंटी शिकर्समेलन में आना हो था लेकिन स्वाश्ट का प्रतिंधूं के आरो यहको यह में आपत। स्वागत किया जा रहा है भारत मंडपम जो अठारवे जी ट्वेंटी शिखर समेलन का केंड भारत मंडपम जहां से उमीद की जा रही है कि दिल्ली घोशना पत्र एक मजबूत आवाज ग्लोबल साउथ के देशों की बन कर उभरेगा यहां से एक ऐसी दिशा दी जाएगी ज भारत की अध्यक्षता में नया अध्याय लिख पाएगा इस बात की भी उमीद की जा रही है जिस सोच को विभेन वर्किंग ग्रोप्स शेर्पा ट्रैक फाइन्स ट्रैक में भारत ने आगे रखा जिस जनभागिदारी के संदेश को सामने रखते हुए एक्शन ओरियेंट चर्चाओं पर भारत का जो रहा जिस तरीके से विभेन देशों के बीच सेहमती बनाने की लगातार प्रयास किये जाते रहे संवेदन्शेल मुद्दों पर भी एकमत होने की प्रयास रहे वो ये भी दिखाता है कि दिल्ली घोशना पत्र में जब वो सकल सामने आएगा तो भारत के उद्धोश को तो सामने रखेंगे ही लेकिन साथ ही विश्व को भी नया संदेश नई दिशा दे पाएंगे क्योंकि ये संदेश जो इस भारत मंडपम से निकलेगा ये संदेश पूरे विश्व के कल्यार और पूरे विश्व के विकास के संदेश के साथ ये थीम एक सर्व समावेशी थीम तभी भारत एक प्रित्वी एक कुटूम एक भविश्य की बात कर रहा है और इसलिए इन्ही विभिन मुद्दों पर सेहमती बनाने के प्रयास इस भारत मंडपम में कुछी पलों बात शुरू हो जाएंगे जब आपचारिक स्वागत के बा संभाली उनका पहला फोकस यही रहा कि G20 कि पूरे उत्सव को लोगों के साथ जोड़ा जाया और वैश्विक जो चुनवतियां हैं उनके लिए एक सशक्त मंच तयार किया जाए जिसमें सभी की आवाज सुनी जाए सभी के विज़ारों को एक मंच दिया जाए और एक साज की रहें बहुत ही महत्पूर जिसका जिक्र लगातार हम सुबह से कर रहे हैं भारत मंडपम के ठीक आगे नट राज की भव्य मूर्ती भारत के संस्कृतिक उद्भाव और हम कहते हैं कि सभ्यता और संस्कृतिक पावंधरा के रूप में जो भारत अपने आपको भारत जिस रहा है ये भव्य और दिव्य तस्वीरें आपको प्रगती मैदान में स्थित नए भारत मंडपम से सीधे हम आपके लिए खास तोर पर लेकर करके आए हैं जहांपर आपसे थोड़ी ही देर बाद G20 शिखर समेलन दो हजारतेईस भारत के अध्यक्षता में शिखर समेलन यानि लीडर्स अब डेली डेकलरेशन पर अपनी अंतिम मुहर लगाएंगे कौनसे मुद्दे कौनसी प्राथमिक्ताएं जो भारत में रखी जिन पर वैश्विक सहमती बनती है पूरी दुनिया की निगाहें इस वक्त टिकी हुई है क्योंकि प्राथमिक्ताएं बहुत बड़ी भारत की ओर से अर्जेंटीना की राष्टपती अलबर्टो फननेंटेज 2018 में जब अर्जेंटीना ने G20 के धक्षता की तो उस वक्त फूट सेक्यूरिटी के एक मुद्दा बनाया शायद किसी को नहीं पता होगा कि उसके बाद COVID और उसके बाद Russia और Ukraine क्राइसिस के बाद Food Insecurity दुनिया के लिए सबसे बड़ी चुनौती बन जाएगा लेकिन आज भारत ने जबरदस्ट लीडर्शिप का परिचे दिया फ्यूल क्राइसिस, फूड क्राइसिस, फर्टिलाइजर क्राइसिस, तीन एफ की जो क्राइसिस है उसको सेंटर में रखते हुए बारताओं के जरीए कैसे इस संकट का एक साजहा हल निकाला जाए पुरजोर को शिश्की भारत ने अपनी और से तो प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी, अर्जिंटीना के राष्टपती अलबर्टो फनांडेस का स्वागत करते हुए अर्जिंटीना जो भारत के साथ कई विभिन समुहों में मंच साजहा करता है और इस वक्त जी ट्वेंटी शिखर संबेलन में प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी अर्जिंटीना के राष्टपती का स्वागत करते हुए अर्जिंटीना जिसके साथ हमारे व्यापार कई उत्पात के तहट आगे बढ़ता है और इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री अंथनी नॉर्मन अल्बनीजी Sustainable, balanced and inclusive global economic growth के लिए ऑस्ट्रेलिया के आवाज बहुत है महत्पूर्ण ऑस्ट्रेलिया ने एक open global economy and rule-based multilateral trading system का समर्थन किया है जिस पर भारत के presidency का सबसे बड़ा focus रहा है कि जो 20-वी सदी के संस्थान है उनको 21-वी सदी के लिए कैसे तयार किया जाए खुले तोर पास्ट्रेलिया ने समर्थन किया है कि जो reforms है multilateral institutions का होना चाहिए उस पर कई सारे papers आ चुके हैं भारत की ओर से independent expert group ने अपनी पहली report भी सौब दी है दूसरी report शायद October में आएगी जिसका असर आने वाले दिनों में आपको presidency के दौरान दिखाई दे सकता है एक बड़ी पहल आस्ट्रेलिया ने जिसका भरपूर समर्थन किया प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी, ऑस्ट्रेलिया के प्रधान मंतरी अंथनी नौबन ऐल्वनीजी का स्वागत करते हुए ऑस्ट्रेलिया जिसके साथ भारत अपने संबंदों को विभिन स्तरों पर आगे बढ़ा रहा है और इस वक्त Australian प्रधान मंत्री Anthony Albanese का प्रधान मंत्री ने स्वागत किया और इस वक्त G20 के सदस्य देशों की राष्ट्रा ध्यक्ष जिनमें Canada के प्रधान मंत्री Justin Pierre James Trudeau का आगमन G20 शिकर समेलन पर आने से पहले Justin Trudeau ने कई महत्वपुन बयान दिये हैं लेकिन देखना होगा कि G20 शिकर समेलन में जो चर्चाएं आगे बढ़ेंगी उनमें Canada के प्रधान मंत्री क्या पक्ष लेते हैं तो Canada के प्रधान मंत्री Justin Pierre James Trudeau का स्वागत करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और भारत ने स्पष्ट तोर पर कहा है कि जो राजनीतिक या भू राजनीतिक परिस्थितियां हैं उनको भारत ने G20 के विकास के मुद्दे पर हावी नहीं होने दिया और यही शायद भारत के G20 प्रिसिडेंसी की सबसे बड़ी सफलता कहीं जा सकती है क्योंकि ऐसा लग रहा था बहुत सारे देशों को कि शायद भारत कहीं दबाव में जुक न जाए लेकिन भारत ने स्पष्ट तोर पर किसी का भी बिना कोई पक्ष लिए निस्पक्ष्ट तोर पर इस अध्यक्षता को स्पष्ट तोर पर एक लीडर्शिप के तोर पर समहला और भारत ने अपनी और से बिलकुल साफ कर दिया कि वो किसी भी तरह के जो भूराजनितिक परिस्थितियां है उनको इस वारता पर हावी नहीं होने देगा क्योंकि ये एक मंच है वैश्विक विकास के मुद्दों को समाधान देने का एक साज़ा हल रूणने का और इस वक्त यूर्पेन यूनियन कमिशन की प्रेजिडेंट उर्सुला वान्टे लाइन जैसा कि आपको पता है कि 19 देशनों के साथ यूर्पेन यूनियन कमिशन बहुत है इंपॉर्टेंट और भारत और यूर्पेन यूनियन के बीच इस वक्त हम फ्री ट्रेट एग्रिमेंट की बात कर रहे हैं सबसे बड़ा ब्लॉक आप देखें भारत के कारोबारी संबंध लगातार प्रगाड होते रहे हैं 2018 के बाद देखें तो जो हिस्सेदारी है भारत की यूर्पेन यूनियन एज ब्लॉक के साथ वो करीब-करीब दोगुनी हो गई है आठ फिस्दी से बढ़कर का 18 फिस्दी की हिस्सेदारी कारोबार में सपश्ट तोर पर नज़र आई है एकिन जी-टवेंटी में यूरोपन यूनियन के महत्वपूर भुमिका पूरे यूरोप की तरफ से एक मात्र सदस जो पूरे यूरोप का प्रतनी धित्व करता है G20 के इस बहुत ही खास मंच का तो European Union की कमिशन के प्रेजिडेंट उर्सुला वांडर लाइन जिनका प्रद्हार मंती नरेंद्र मोधी के द्वारा स्वागत किया जा रहा है European Union Council की तरफ से उर्सुला वांडर लाइन और European Union Commission की तरफ से European Union Council के प्रेजिडेंट शार मिशल जो की European Union Commission के प्रेजिडेंट है और इस वक्त आपकी स्कीन पर नजर आ रहा है European Union Council के प्रेजिडेंट शाल्स मिशेल इनका स्वागत प्रहामंती नरेंद्र मोधी के द्वारा European Union G20 में फिलहार इकलौता संख जिसके बाद अफ्रीकी संख के शामिल होने के बाद कह सकते हैं कि G20 में दो संख हो जाएंगे उनीस देश और दो संख लेकिन फिलहार उनीस देशों के साथ G20 में European Union एक संख के तौर पर शामिल है जैसा कि आपको पता है कि भारत की प्राथमिक्ताएं बहुत हिस्पस्ट हैं इंक्लूसिव डेवलिप्मेंट को बढ़ावा देना है और ये G20 के प्राथमिक्ताओं में शामिल जर्मनी के चांसलर उलाफ शॉल्स का आगमन जर्मनी के बहुत महत्पूर्ण भूमिका और G7 के मंच पर जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गए थे तो सपश्ट तोर पर उनका भविस्वागत किया गया था और वहां पर जो जर्मनी के चांसलर उलाफ शॉल्स का स्वागत करते हुए उनके स्वास्त का हाल चाल भी जानते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपनी जबरदस्त कमिस्ट्री के जरिए और यह देखा जा सकता है कि जैसे वहो के डिर्क्टर जनरल उनका भी थोड़ा स्वास्त ना सास्ता प्रधान मंत्री ने उनका भी स्वास्त पूछा लेकिन यह भी दिखाता है महत विजी ट्वेंटी शिखर समेलन का जहां विभिन राष्टर अध्यक्षियों और संगठनों के अध्यक्षियों के द्वारा यह प्रयास किया गया है कि वे इसमें जरूर शर्कत करें जरूर शामिल हों क्योंकि इस वक्त का जी ट्वेंटी शिखर समेलन इस दौर में प G20 शिकर समेलन में लिये गए निर्णय महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे और इसलिए इस वक्त जो अपचारिक स्वागत आमंत्री देशों के राष्ट्रा ध्यक्षों का, G20 सदस्य देशों का और अंतराष्टी संगठनों के ध्यक्षों का किया जा रहा है, ये ये भ अंडपम जो विसबरी से प्रतीक्षा कर रहा है उन महमानों की जिनका भी आगमन का इंतजार है और विभिन राष्ट्रा ध्यक्ष जो अपसे कुछी देर बाद जब फॉर्मल सेशन्स शुरू होंगे तो गंभीर समस्याएं विश्व के सामने जो उपस्तित हैं उन पर मन इन देश सामोहिक जिम्मेदारी निभाते हुए इन निर्नेओं को लेकर आगे बढ़ सकें सामोहिक जिम्मेदारी सर्व समावेशी विश्व के विकास की सामोहिक जिम्मेदारी वैश्विक चुनोतियों से निपटने की सामोहिक जिम्मेदारी वसुधाय कुटुम्ब कम क तहट एक पृत्वी, एक कुटूम, एक भविश्य के मंत्र को साकार करने की। और इस वक्त इटली की प्रधान मंत्री जो इटली की पहली महिला प्रधान मंत्री हैं। मात्र 15 वर्ष के आयू में वे इटालियन सोशल मूवमेंट से जुड़ गई थी। 21 वर्ष के आयू में ही वे रोम की काउंसलर चाहिनित हो गई थी, 39 वर्ष के आयू में ही वे सांसत भी बन गई थी। और 2022 में ही उन्होंने इटली के प्रधान मंत्री पत को संभाला। 2020 में जब इटली ने G20 के धक्षता सम्हाली, उस वक्त COVID-19 का जो क्राइसिस था, वो काफी अपनी जड़ें जमा चुका था, ऐसे में रोम डेक्लेरेशन जिसमें स्वास्त को लेकर के एक साजे प्रयास के तौर पर जो प्रेसिडेंसी की थी, इटली ने उसे काफी सराहा ग या मैलोनी का स्वागत करते हुए, जिस तरह से हम लगातार आपको बता रहा हैं कि G20 प्रेसिडेंसी पूरी अभी तक जो देखे हैं हमने एक दिसंबर 2022 से महतवपूंट स्तंभों पर नजर आती हुए, जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा, फुमियो किशिदा जो पूर प्रधानमंत्री शिंजो आबे की सरकार में विदेश मंत्री भी रह चुके हैं, 2012 से 2017 तक और इसलिए भारत के साथ संबंधों को वे पूरी तरह और बिहतरीन तरीके से परिभाशित कर रहे हैं, जापान एक महतवपूंट देश है हमारे लिए जिसके साथ हम विभिन मंचो पर हम सहयोगी के तौर पर काम करते हैं। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, जापान के प्रधान मंत्री फुमियो किशिदा का स्वाकत करते हुए। देखा कि तीन देशों के साथ द्वी पक्षिवारताएं हुए। जिसके बाद आज भी सबकी नजरे रहेंगी जब उमीद की जा रही है कि यूके, जर्मनी, फ्रांस के साथ भी और अन्य देशों के साथ भी प्रधान मंत्री द्वी पक्षिवारताएं करेंगे। और इस वक्षिन कोरिया की राष्टपती यून सु कियो। दोनों देशों के बीच मित्रता की पचासमी वर्षगाठ दोनों ही देश मनाते हुए और एक स्पेशल कामपेन G20 से ठीक पहले चलाया गया जिसमें दोनों देश एक साजी विरासत, विश्वास की विरासत को आगे ले जाने पर सहमत हुए हैं, मित्रता को और G7 समिट में भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मुलाकात इन से हुए और अब G20 का मंच तयार और पूरे साल हमने सहयोग देखा, कोरिया का भारत की तमाम प्राथमिकताओं पर और स्पश्ट तोर पर सांस्कृतिक लिहाथ से दोनों देश और जादा करीब आते हुए दक्षन कोरिया की राष्टपती यूसु की ओल जिनका स्वागत कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तो कई सदस्य देश जिनके आगमन का इंतिजार और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी विशेश रूप से इस अपचारिक स्वागत कारिक्रम को आगे बढ़ात जिसे पूरे विश्व को उमीदे हैं और जिन देशों को यहां G20 शिखर समेलन में जिनके फ्लाइग सम देख सकते हैं, मंडपम के बाहर सजे हुए, लेकिन इन सभी देशों के उपर जिम्मेदारी है, यह जिम्मेदारी है कि इस शिखर समेलन से कुछ ठोस निकल कर सामने जो विश्व के विकास को गती दे सके हैं, इस वक्त कोविड महमारी से कितने ही देश हैं जो उबर रहे हैं, इस वक्त कोविड महमारी के बाद विभिन देशों के अर्थवे वस्थाएं चर्मराई हुई हैं, ऐसे में सभी देशों को एक जुट होकर आगे बढ़ने का यहां है भारत इस भारत मंदपम से और इस वक्षिन अफ्रीका के राष्टपती M. Cyril Ramaphosa एक महत्वपूर्ण शक्सियत है श्री M. Cyril Ramaphosa जो रंग भेद विरोधी कारे करता रहे हैं, ट्रेड यूनियन के नेता रहे हैं, पेशे से व्यापारी भी रहे हैं, 2014 से 2018 तक आप दक्षिन अफ्रीका के उप राष्टपती रहें और अब दक्षिन अफ्रीका के राष्टपती के पतपर विराजमान और G20 शिकर समेलन में दक्षिन अफ्रीका के राष्टपती M. Cyril Ramaphosa का आगमन. हाले में, ब्रिक्स समिट की सफल मेजबानी करने के बाद, अब G20 के मंच पर दोनों ही नेता एक बार फिर से कुछी दिनों में मिलते हुए, विकास शील देशों के साजह हितों को वैश्विक मंच प्रदान करते हुए, दोनों देशों के संबंध, कारोबारी तौर पर, सं अनुविये तौर पर, बहुत ही प्रगाड, बहुत ही प्राचीन, प्रदामंती नरेंद्र मोधी, दक्षिन अफ्रीका के राष्टपती, एन सिर्ल रामफोसा का स्वागत करते हुए, हैंडशेक करते हुए, फॉर्मल फोटो आप देते हुए, भारत मंडपम की खुपसू जब ये रोष्णियों से जक्मगा उठता है, तब ये उमीद की जाती है, कि ये रोष्णि पूरे विश्व को रोशन करेगी, और ऐसे में आज, जब मौसम भी बेहत सुहावना है, ये दिखाता है, कि दिल्ली मौसम के साथ भी तयार है, अपने गणमान अतिति गण का विभिन देशों के राष्ट्राध्यक्ष जो शक्तिशाली नेता है, और ये विभिन राष्ट्र जो वैश्विक अर्थवे वस्था में शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में विराजमान है, इन सभी राष्ट्रों का और राष्ट्राध्यक्षों का एक ही मंच पर आज उपस्तित होना महत्वपुन संकेत और इस वक्त तुर्किय के राष्टपती रिचेपतय परद्वान का भारत मंडपम में आगमन 2003 से 2004 तक आप तुर्किय के प्रधान मंत्री रहे हैं इसे पहले आप इस्तांबूल के मेर भी रहे हैं और अब तुर्किय के राष्टपती के तौर पर महत्वपुन जिम्मेदारी निभाते हुए और G20 के मंच पर अपने देश को प्रसुत करते हुए तुर्किय ने 2015 में G20 के धक्षता सम्हाली थी और उस वक्त इंक्लूसिवनेस, इंवेस्टमेंट और इंप्लिमेंटेशन के 3i के इर्द गिर्द कूरी के पूरी प्रेसिडेंसी तुर्किय की थी और भारत की प्रेसिडेंसी में इंक्लूसिव एक पहला एजेंडा जिसको क और 2015 में जब तुर्किय की अध्यक्षता में G20 शिकर समेलन हुआ था तब W20, Women 20 का भी Engagement Group जिसका निर्मान किया गया था जिसका गठन किया गया था और वहीं से महिला विमर्ष के मुद्दों को भी आगे बढ़ाए गया जिससे पहले G20 में कोई महिलाओं के मुद्द पर व और इस वक्त आप देख सकते हैं United Kingdom के प्रधान मंतरी रिशी सुनक का आगमन भारत मंडपम में भारतियमूल के पहले व्यक्ति जो United Kingdom के प्रधान मंतरी पत तक पहुंची हैं पहले British Asian जिनोंने पत संभाला है और आप पहले राजकोश के चांसलर भी रह चुके हैं ट्रेज United Kingdom के प्रधान मंतरी पत को संभालते हुए रिशी सुनक हमने देखा कि कल जैसे ही वे हवाई जहाज से उतरे उन्होंने सबसे पहले प्रणाम किया और इस वक्त प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी गर्म जोशी के साथ गले मिलते हुए रिशी सुनक के साथ और हैंडशेक करत पुले करके दोनों देश कैसे आगे भड़ते हैं और G20 के सभी मुद्दों पर समर्थन करते हुए विशी सुनक सपश तौर पर खुले तौर पर अबचारिक तौर पर भारत का समर्थन और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के लीडर्शिप की तारीफ कर चुके हैं रूस की विदेश मंतरी सर्गेई लावरोव का भी आगमन व्लादिमेर पुतिन नहीं आ पाए उनकी जगह सर्गेई लावरोव रूस का पतिन धित्व करते हुए रूस एक शक्तिशाली देश जिसकी आवाज G20 शिकर समेलन में महतवपून रहेगी बहुत ही महतवपून रहेगी और शायद पूरी दुनिया यह देखना चाहेगी कि रूस का क्या रुख रहा है भारत की प्रात्मिक्ताओं को लेकर के भारत की प्रेसिदेंसी में जो रशिया के कंसर्ण्स हैं सेकेरिटी के मोर्चे पर या दूसरे जियो प्रेटिकल टेंशन के मोर्चे पर उसको फाइनल डेक्लेडरेशन में किन शब्दों में पारिभार्शित किया जाएगा क्योंकि यही वो पैराग्राफ होगा रशिया यूकरिन क्राइसिस को लेकर के जिसमें सभी लोग यह पढ़ना चाहेंगे कि क्या कुछ भारत की प्रात्मिक्ताओं में शामिल रहा है और अगर हम बाली डेकलेडरेशन की बात करें तो भारत का कहना है कि हम इस मुद्दे को बाली डेकलेडरेशन में जो एडप्ट किया गया था नेताओं के द्वारा उसको वहीं पर छोड़ना चाहते हैं और G20 के प्रेसिडेंसी में भारत विकास के मुद्दों को शामिल करना चाहता है उस पर फोकस करना चाहता है कियो कि ये एक Economic Forum है Geopolitical Tensions को स्थान देने का इस Forum इसे एक मंच नहीं बनाया जा सकता इसलिए ये मुद्धा बहुत ही important रहने वाला है और लगातार हमकल से देखने हैं कि foreign media भारती प्रतिमिधियों से भी बात कर रहा है कि कैसे इस मुद्धे को देखा जाएगा और वैसे देखें तो Bali declaration में भी रूस युक्रेन संघर्ष के मुद्धे पर अंत में जाकर सेहमती बन पाई थी जिसके बाद सही शब्दों के साथ पंक्तियों को जोड़ा गया था और Bali declaration सामने आया था लेकिन उमीद की जा रही है कि इस बार भारत जिस तरीके से पूरे कास की बात कर रहा है ऐसे में विभिन देश अपने सोच और एजेंडे को एक तरफ रखते हुए विश्व की बेहतरी के लिए एक जुट होने का आहवान में भारत के साथ जुड़ेंगे इस बात की उमीद की जा रही है क्योंकि भारत भी लगाता जब से भारतिया धिक्ष चर्चाओं में भी साथ जोड़ने का प्रियास भारत का रहा है और इस वक्त जाहिर है कि रूस के विदेश मंत्री क्योंकि पहुँच चुके हैं उसके बाद जब चर्चाओं में विश्रकत करेंगे तो रूस युक्रेन संगहर्ष का मुद्दा डेली डेक्लेरेशन में इ इन शब्दों के साथ रखा जाता है किस हद तक जगह मिल पाती है उस पर से अहमती बनाने पर भारत का और विभेन देश जो भारत के साथ इस मुहिम में जुटे हुए हैं कि इस डेली डेक्लेरेशन को फाइनल किया जाए और सहीत तरीके से भारत विश्व के विकास को ले भारत तथा अन्य देश भी G20 शिकर समेलर में कर रहे हैं क्योंकि कहीं न कहीं ये जिम्मेदारी सभी देशों पर आती है कि अपनी सोच अपने स्वारत को दरकिनार करते वे इस वक्त विश्व के बेहतरी के लिए विश्व कल्यान के लिए सोचे और आगे बढ़ें ताकि क विच तोस एक्षिन ओरेंटेड जेंडे सामने आ सके। कूटनीतिक मसलों के लिए इस्तिमाल नहीं किया जा सकता और भारत कम से कम ऐसा नहीं करने देगा। बहुत सारे मुद्धों पर जरूर बात हुई और अंत तक ये मुद्धा हमने अपनी प्राक्मिक्ता में शामिल रखा कि जो विकास के मुद्धे हैं वो कहीं पीछे ने रहा जाएं। लगमिन हो चुका है। और ये ट्राइका बड़ा है इंपॉर्टन पहली बार ऐसा हो रहा है G20 के इतिहास में कि तीन विकास शील देश लगातार तीन सालों तक और अगर आप साउथ अफरीका दक्षिन अफरीका को शामिल कर लें तो लगातार चार सालों तक ग्लोबल साउथ या विकास शील देशों की आवाज के तौर पर ये प्रेसिदेंसी उन मुद्दों को आगे बढ़ाती रहेगी और इसलिए कहा जा रहा है कि जो भारत अपनी G20 प्रेसिदेंसी में जो लेगसी चोड़ेगा जिन मुद्दों पर बात आगे बढ़ी है वो दो से तीन सालों में और जादा मजबूत होती ही नजर आएंगी एक मजबूत आधार जरूर भारत ने तयार कर दिया है और विबेन कारे समोहों की बैठ्ल को पर अगर नज़र डाले विबेन आउटकम डॉक्मेंट पर भी अगर नज़र डाले तो ये पाते हैं कि हर वर्किंग ग्रूप में, एंगेजमींट ग्रूप में या अगर हम स्टैक्स की बात करते हैं तो भारत ने हर जगा यह कि कुछ नया, कुछ बेहतर, कुछ अधिक बेहतर स्तर देकर एंगेजमेंट ग्रोप्स और वर्किंग सम्हों के दौरान कुछ आउटकम्स बेहतर सामने आएं ऐसे में स्टार्टप 20 की शुरुआत करना या फिर महिलाओं के मुद्दो पर वर्किंग ग्रूप की घोशना करना कुछ महत्वपूर्ण और ठोस पहल के माधिम से भारत ये सुनिश्चित कर रहा है कि सभी वर्गों का, सभी देशों का कल्यान हो सके और अपने अध्यक्षता में भारत जिस व्यापक स्तर पर भारत ने आयोजन किये है जिस व्यापक स्तर पर सभी देशों को शामिल किया है वो ये दिखाता है कि भारत एक अलग आयाम दे रहा है G20 शिकरसमेलन को और इस वक्त ब्रजील के राष्टपती लोईज इनासिया लूला दसिल्वा ब्रजील जो भारत से अध्यक्षता ग्रहन करेगा भारत के बार ब्रजील G20 शिकरसमेलन का अध्यक्ष होगा ऐसे में ट्रॉयका के तहट ब्रजील के राष्ट्रपती लुईज इनासिया लूला डिसिल्वा भारत मंडपम में आगमन ब्रिक्स के साजे सदस्य के तोर पर भारत और ब्राजील लगातार प्रतनेजित्व करते रहे हैं एशिया का और विकास शील देशों का ब्रिक्स के मंच के जरिये ही दोनों देशों को एक सरशक्त आवाज भी समझा जाता है विकास शील देशों की और इसलिए कहा जा रहा है कि यह जो ट्रॉयका है बहुत ही इंपॉर्टन्ट है भारत से प्रेसिडेंसी अब ब्राजील को सौपी जाएगी और कल शाम इसकी अप यदि कल डेक्लरेशन किया जाएगा प्रांसफर किया जाएगा प्रेसिडेंसी उसके बाद भारत के ओर से काम जारी रहेगा 30 नवंबर तक एक दिसम्बर से ओफिशिल ये प्रेसिडेंसी जारी और विकास शील देशों को मुद्दों को प्रात्मेक्ताओं के तोर पर G20 शिकर सम्मेलन जिससे कुछी पलों बाद पहले सत्र का अप्चारिक आरंब होगा और उस पहले सत्र में One Earth विशे है और ऐसे में उमीद की जा रही है कि जिस एकात्मबात की सोच के साथ भारत आगे बढ़ रहा है जिस बंधुत्वी की भावना को भारत आगे बढ़ा र इस बात की उमीद लगातार की जा रही है और ऐसे में विभिन राष्ट्रा ध्यक्षों का भारत मंडपम में आगमन और उसके बाद पहले सत्र में उनका शामिल होना ये उमीद जिताता है कि कुछ सार्थक चर्चा, सार्थक विमर्ष निकल कर सामने आएगा हम जानते हैं कि शेरपा ट्रैक पहले ही विभिन बिंद्वों पर विभिन मंचों पर विभिन एंगेजमेंट ग्रूपस और वरकिंग ग्रूपस के सिजेशन्स रेकमेंडेशन्स को साथ लेकर डॉक्मेंट्स तयार कर चुका है जिस पर मोहर लगाएंगे विभिन जड़ टेक्ष पर लेकर चुका है भारत मंडपम में विभिन देशों के राष्टा धेक्षों का आजमन्चारी प्रदानमंती नरेंद्र मोदी कर रहे है उपचारिक स्वागत और इस उपचारिक स्वागत के बाद फोटो आप के बाद शुरूआत होगी पहले सत्रीकी और चीन के प्रिधान मंत्री लीची एंग का स्वागत करते वे प्रिधान मंत्री मरेंद्र मोदी चीन जो G20 शिकर समेलन के विभेन मंचों पर विभेन चर्चाओं में कुछ मुद्दों पर सवाल उठाता रहा है लेकिन उमीद की जा रही है कि जो आटकम डॉक्यमेंट आएगा उसमें एकमत सेहमती मिल पाएगी भारत के विभेन के साथ चीन के जो समकक्ष हैं विभेन की उनकी मुलाकात गांधी नगर में हुई थी और उसके बाद ये उमीदें अब उठने लगी हैं कि चीन बहुत सारे मुद्दों पर शायद भारत का समर्थन कर सकता है भारत की प्रेसिडेंसी का समर्थन कर सकता है देखना होगा कि विकास के मुद्दों पर किस तरह से फूट सेकेरिटी के मुद्दे पर डेट रेजलिशन के मुद्दे पर चीन का क्या रुख रहता है और भारत की प्रेसिडेंसी में जो प्रात्मिक ताय की गई है जब इसकी समिक्षा करना बहुत जरूरी है किसी को पता नहीं था कि रशिया विकेन ट्राइसिस और कोविड जैसी दो संकटों से पूरे दुनिया का सामना होगा और इसका आसर SDGs की जो लक्ष है उन पर इस पर दिखाई देगा ऐसे में अब रिकवरी की तरफ वर्ल्ल का पूरा विश्व का फोकस जो है वो अब जाता हुआ और इस रिकवरी को कैसे और ज़्यादा स्ट्रांग बनाया जाए कैसे इंक्लूसिव बनाया जाए उस पर लगातार भारत की प्रेसिडेंसी ने काम किया है और उसका नतीज़ा आज और कल की लीडर्शिप शमिट के दौरान पूरी दुनिया को दिखाई देगा इस वक्त जो अठारवां G20 शिकर समेलन का आयोजन हो रहा है ये उस दौर में हो रहा है जब विश्वर कोविट महामारी से बाहर निकल रहा है बहुत से देश ऐसे हैं जो अभी कोविट महामारी से उबर रहे हैं ऐसे में जो चुनौतियां सब के सामने है खासतों पर विक उसी के चलते इस बार की G20 शिखर समेलन को भारत ने नए आयाम देने का प्रयास किया है। और ये भारत मंदमप के द्रिश्य जो सीधे आप तक पहुँच रहे हैं, ये भारत मंदमपम जिसमें अपसे कुछी पलों के बाद, अपचारिक स्वागत के बाद कुछी पलों बाद पहले सत्र का शुभारंब हो जाएगा और जिसमें गंभीर विमर्ष, गंभीर चिंतन सामने आ सकता है। कि विश्व को एक जुठ होकर आगे वढ़ना होगा, तभी संपून विश्व का विकास हो पाएगा। जिलवायू परिवर्तन की चुनोती हमारे सामने हैं, सतत विकास लक्षों को 2030 तक हासिल करने की चुनोती हमारे सामने हैं, ऐसे में कोई भी देश अकेला इन लक्षों क हैं, जुड़े हुए हैं, इसलिए सभी देशों को एक जुठ होकर सब को एक साथ मिलकर एक कुटुम की तरहां निर्ने लेने होंगे और ठोस कारिब बना, को आगे लेकर, लक्षों को लेकर आगे बढ़ना होगा, तभी हम साज्वा भविश्य, एक भविश्य हासिल कर पा करें जिने अभी तक विश्व नजर अंदास करता आया है, उन सब को अगर आगे लेकर जाना है, विश्व को वाकई विकास करना है, तो भारत ने इसे परिभाशित किया है कि सब को सामोहिक जिम्मेदारी लेते हुए मिलकर आगे बढ़ना होगा, मिलकर कारी करना होगा. भारत मंडपम से सीधे तस्वीरें आप देख रहे हैं, और अपचारिक स्वागत का कारे करम अब समाप्त हो चुका है, G20 शिखर सम्मेलन 2023, अब अपने पहले सत्र की ओर, धीरे-धीरे कदम आगे बढ़ाता हुआ, जहां वन अर्थ पर चर्चा होनी है, पहले सत्र में ती मंडपम में, पहले सत्र के ओपचारिक आरंभ से पहले, विधिन राष्टा ध्यक्ष्यों का ओपचारिक स्वागत का सिलसिला जारी, स्टूडियो में इस वक्त अन्शू जोशी जी हमारे साथ है, जीनियो की अब प्रोफिसर, बड़ा फोकस भारत की जो अध्यक्षता है, वो अब अन्तिम चरण में आ चुकी है, अन्शू जीए। देश से आए महमान है, उनका इस अपने अध्यक्षता के एक साल में यहां स्वागत किया, हमने अपने देश में साथ से भी अधिक शेहरों में जीनियो की 220 से भी ज्यादा मीटिंस ता सफलता पूर्वक आयोजन किया, हमने इसमें नए लोग जोड़े, हमने जो पूरे वि करके दिखाया, हमने G20 के मंच के विस्तार की बात की और मुझे लगता है एक बड़ा डेलिबरेशन यह आ सकता है कि जो एफरिकी यूनियन है वो G20 का सदस्य बनाया जाए, अभी तक एक संगठन के रूप में यूरपियन यूनियन G20 का एक पर्मनेंट सदस्य है, और हम य रिटी लेटरल लेवल पर भी G20 के अध्यक्ष के रूप में अलग-अलग सफल प्रयास किये और अब मुझे लगता है कि आज और कल जो घोशनाएं होंगी, जो तमाम रिपोर्ट्स प्रस्तूत होंगी, जो राश्टरा अध्यक्ष अपने विचार प्रस्तूत करेंगे, उ परिभाशित करते हैं, जिसमें तकनीक भी शामिल है, जिसमें इनोवेशन भी शामिल है, जिसमें आर्थिक कॉर्वयापार के मुद्दे भी शामिल है, इन्हें आगे बढ़ाने को लेकर पति भदता दुबारा से जाहिर की गई, और ऐसे में G20 शिकरसम मेलन से पहले भी अमेरिका की और से लगातार जो भयान आते रहे हैं, वो ये दिखाते हैं कि G20 शिकरसम मेलन में भारत जिस एक फिजिट के दौरान जिन मुद्दों की शुरुवात प्रधान मंत्री मुद्दी नी की थी, उसको और आगे बढ़ाते हुए दोनों ही नेता, अपने दिपक्षिय वारता के दौरान और G20 के मंच पर भी जो वैश्वित मुद्दे हैं, भारत की प्रात्मिक्ता के अपने उनका खुल करके स्वागत किया है, मल्टि लेटरल एजन्सी इंस्टिशन्स में रिफॉर्म्स के मुद्दे पर अमेरिका स्पष्ट तोर पर भारत का समर्थन करता हुआ नजर आया है, ये स्पष्ट तोर पर अमेरिका कहता आया है कि अगर दुनिया की ग्रोथ को स मलना ही होगा और दुनिया की सबसे पुरानी डिमाकरसी, दुनिया की सबसे बड़ी डिमाकरसी एक साहर। पीछे चित्रित, इस चित्र को राष्टपती जो बाइडन को एक्स्प्रेंग करते हुए कि इसके माइने क्या है। समय का चक्र हमेशा चलता रहता है। एक सांकेतिक बयान कह सकते हैं यसे लेकिन हाँ, प्रधानमंती नरेंद्र मोधी जिस तरीके से हमारे देश की संस्कृती में गौरव महसूस करते हैं और इसको सबके सामने रखते हैं, वो यह दिखाता है कि भारत जैसा सांस्कृतिक रूप से सम्रिध और विविध देश, विभेन मंचों पर इस सम्रिध भारत की विरासत को प्रदर्शित करना महत्रपुण है क्योंकि ये भी भारत की एक टाकत है। तो अंशुल जी मैं ये भी जानना चाहरे थे आपसे, कि हम जब जन भागीदारी की बात करते हैं, तो हमने देखा कि विभेन एंगेजमिंट ग्रूप्स में, उदाहरें के तौर पर महिलाओं की अगर मैं बात करूँ, तो आंगनवारी वरकर्स तक लेकर, यहां तक कि जो असंगतित क्षेत्र के महिला हैं, जो घरे लूग, घरों में काम करती हैं, उन तक भी पहुंचा गया, तो क्या ये ये भी सावित करता है, कि भारत का एक ये भी प्रियास है, कि जो कुछ स्टेप्स, जो कुछ निर्ने सामने आएं, वो जमीनी स्तर पर लोगों के जीवन को बदल सकें, उसे प्रभावित कर सकें, ताकि वो जो बदलाव के बात की जाती है विश्व में, वो बड़े-बड़े ऐलान नहीं, इन छोट-छोटे कदमों से सामने आएं, और इस वक्त आपको रोकना चाहूंगी फिर, क्योंकि इस वक्त हम स्क्रीन पर दिखा सकते हैं आ भारत पहुंचे हैं, साओधिय अरब के क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान भारत मंडपम पहुंच चुके हैं, और इस वक्त कुछी देर पहले हमने देखा कि उनका भारत में आगमन हुआ था, और साओधिय अरब के क्राउन प्रिंस का स्वागत प्रिधानमंती नरेंधि मुदी के द्वारा किया जाएगा भारत मंडपम में. बहुत ही महत्वपूर्ण सदस G20 का साओधिय अरब, क्योंकि पूरी दुनिया में हम जो फ्यूल क्राइसिस देख रहे हैं, उसको समारहान देने में साओधिय अरब की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रहती है और जो कच्छे तेल की कीमते हैं पूरी दुनिया के अर् बभावित करती हैं, ऐसे में यह जो लीडर्शिप दिखाई गई है साओधिय अरब की ओर से, भारत के G20 के प्रेसिदेंसी का दारान, तमाम वर्किंग ग्रूप्स के दारान, जो एनरजी सिकेरिटी का मुद्दा है, उसमें एक बहुत ही मजबूत स्तंभ के रूप में जो आप दिखाई गई है, तो साओधिय अरब की क्राउन प्रिंस मौमध बिन सल्मान का प्रधाय मंथी नरेंद्र मोधी के द्वारा स्वागत करते हुए, और इसी के साथ विभिन राष्टरा ध्यक्षियों और अंतराष्टे संगठिनों के अध्यक्षियों का स्वागत क कारेकरम अपचारिक रूप से संपन हुआ जिसके बाद अब प्रथम सत्र वान अर्थ की शुरुआत होगी और इस सत्र